Hello everyone, hope you are all fine, hope सब अच्छे से होंगे। सो, जो पार्ट फर्स्ट था हमारे पास, जिसमें हमने POLITICAL AND PHYSICAL DIVISIONS, DIVISIONS OF INDIA AND THE WORLD, वो टॉपिक जो था उसका पार्ट फर्स्ट हमने अपलोड कर दिया ऑलरेडी। तो पार्ट सेकंड में आज जो चीज़ें होंगी वो कवर करेंगे। उस पार्ट फर्स्ट में हमने इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को डिस्कस किया था, जहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चंस आपको पूछे जाते हैं एग्जाम में। वो आप पार्ट फर्स्ट प्लेलिस्ट जो होगा हमारे पास ज्योग्राफी ऑफ इंडिया, उसमें जाके आप देख सकते हो, पार्ट फर्स्ट वहाँ पे अपलोड है। सो पार्ट सेकंड जो होगा आज इसमें, अ, इसी को कंटिन्यू करेंगे इस टॉपिक को। ये टॉपिक आपके जो JKSSB के एग्जाम्स हों या JKPSC का एग्जाम हो या फिर जो नेशनल लेवल की एग्जाम है जैसे SSC CGL के बच्चे होंगे कुछ, तो वो उसके लिए भी ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, POLITICAL AND PHYSICAL DIVISION OF INDIA AND THE WORLD। और अगर, अ, JKSSB की बात करें, उसमें आपके पास पटवारी में डायरेक्ट मेंशन है वहाँ पे टॉपिक में, अ, यही टॉपिक। <coughs> और जो Supervisor के लिए जो जिन्होंने अप्लाई किया वहाँ पे सिर्फ आपको POLITICAL DIVISIONS OF INDIA ही पढ़ने हैं, तो वो भी पढ़ सकते हो यहाँ से, वर्ल्ड उनको नहीं पढ़ना है। तो इस टॉपिक को हम कवर करेंगे और उसके बाद <coughs> बाकी जो टॉपिक्स होंगे उन पे भी वीडियोस आएंगे। सो पहले इस टॉपिक को कवर करेंगे। तो हमारे पास अब हम डायरेक्ट सीधा वीडियो पे आते हैं, टाइम वेस्ट किया बिना ही। सो हमारा जो टॉपिक था जिसमें हमने फैक्ट सारे डिस्कस किए थे, आज हम देखेंगे कौन-कौन से रिलीफ फीचर्स हैं यहाँ पे, ठीक है ना, कौन-कौन से रिलीफ फीचर्स ऑफ इंडिया हैं। अब कौन-कौन से रिलीफ फीचर्स हैं यहाँ पे, फिजियोग्राफिक डिविजन्स में इंडिया को डिवाइड किया गया है, देखते हैं कौन-कौन से हैं। देखो इंडिया में आपको PHYSICAL डाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा मिलेगी। मतलब PHYSICAL डाइवर्सिटी का मतलब क्या हुआ, यहाँ पे आपको माउंटेन्स भी मिलेंगे, प्लेन्स भी मिलेंगे, प्लेट्यूज भी मिलेंगे, कोस्टल एरियाज भी मिलेंगे, आइलैंड्स भी मिलेंगे। तो PHYSICAL डाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा है इंडिया में। इन सभी चीज़ों के बारे में हमें आगे डिस्कस करना है और वही चीज़ें डिस्कस करेंगे जहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन आपको एग्जामिनर फ्रेम करता है, और देखोगे भी आपके इस टॉपिक्स में से आए हुए हैं डायरेक्ट क्वेश्चंस। सो इंडिया जो हमारे पास यहाँ इस यहाँ पे लैंड ऑफ वास्ट माउंटेन्स है। देखो हिमालयाज आपको मिलेंगे तो वास्ट माउंटेन्स, प्लेन्स आपको इंडिया के ग्रेटर प्लेन्स की बात करेंगे, प्लेट्यूज मिलेंगे आपको पेनिनसुलर रीजन्स में। तो ये सारी चीज़ें हमें डिस्कस करनी है इंडिया की फिजियोग्रा-, फिजियोग्राफी में। ये सारा इंडिया की PHYSICAL DIVISIONS OF INDIA में ये सारी चीज़ें कवर होती है। The physiographic divisions of, uh, physiographic zones of India are divided into the following reliefs features. अब कौन-कौन सी चीज़ें इसमें आ जाती हैं, कौन-कौन से जोन्स आ जाते हैं वो देखते हैं। हमारे पास सबसे पहला जोन जो आता है आपके पास <coughs> जो मैंने अभी आपको बोला हिमालयाज, ठीक है ना। Second one is northern plains, third आपके पास peninsular plateau, fourth coastal plains and fifth one is islands. इन सभी के बारे में हमें डिटेल में और इम्पोर्टेंट पॉइंट्स में इनसे आपको, अ, कवर कराऊंगा। इन, अ, इन चीज़ों में से जो भी आपकी डिविजन्स हैं, चाहे वो हिमालयन माउंटेन्स हैं, यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन बनते हैं, नॉर्दर्न प्लेन्स हैं, पेनिनसुलर प्लेट्यूज हैं, कोस्टल प्लेन्स हैं, आइलैंड्स हैं, तो इन्हीं के बारे में हमें डिस्कस करना है इस टॉपिक में आज। तो एक तो ये और दूसरा हम इसमें नॉर्दर्न प्लेन्स और हिमालय माउंटेन्स को आज हम कवर करेंगे इसमें। फिर हमारे पास पेनिनसुलर प्लेट्यू बचेगा, कोस्टल प्लेन्स एंड आइलैंड्स, उसको नेक्स्ट वीडियो में, सो हमारा ये टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। सो, उसके बाद हम, आ, देखते हैं <laughs> सबसे पहले हिमालय माउंटेन्स की बात करते हैं। देखो यहाँ पे मैंने आपको पॉइंट्स में चीज़ें रखी हैं ताकि समझ भी आपको आ जाएगी और चीज़ें आपके दिमाग में अच्छे से जाएंगी। देखो हिमालय माउंटेन्स की बात करें तो इंडिया की जो हिमालयन माउंटेन्स हैं ये पैरेलल माउंटेन रेंज है। देखो आपको मैप तो सबको पता होगा, आगे मैप आप रख भी सकते हो जब मैं लेक्चर दे रहा हूँ आपके सामने। ये इंडिया का मैप, ठीक है ना, ये पेनिनसुलर रीजन है, नीचे तक तो नहीं बन सकता। ये जो पोर्शन है इंडिया का सारा, दिस वन, ये आपके यहाँ पे पैरेलल माउंटेन रेंज है जिन्हें हिमालयाज कहा जाता है। ये वाला जहाँ से मैं मार्क कर रहा हूँ, ठीक है ना, यहाँ से लेकर आपको नॉर्थ ईस्ट तक, ठीक है ना, नॉर्थ वेस्ट से साउथ ईस्ट तक आपको ये चीज़ें यहाँ से इस तरह से मिलेंगी। ये आपके हिमालयन माउंटेन्स हैं। देखो एक्सटेंट इनका कहाँ से, अभी मैंने बोला नॉर्थ वेस्ट मतलब north side and west side, north west to south east, जो मैंने अभी आपको मैप में भी बोला कि किस तरह से है ये, ये है ना इंडिया का मैप, ये नॉर्थ वेस्ट और ये हो गया नॉर्थ साउथ ईस्ट, नीचे की तरफ और ईस्ट साइड में, तो इस तरह से ये माउंटेन्स आपको मिलेंगी। <clears throat> अब सबसे बड़ी बात है, डायरेक्ट पूछा जाता है इनकी फॉर्मेशन कैसे हुई, ये हिमालय माउंटेन्स कैसे बने। तो कुछ थ्योरीज ये बोल रही हैं कि टेक्टोनिक प्लेट्स, दो टेक्टोनिक प्लेट्स थी, वो उनका क्या हुआ, उनका कोलिजन हुआ और इन जो हिमालयन माउंटेन्स थी उनकी फॉर्मेशन हुई। अब वो कौन सी ही, एक इंडियन प्लेट थी और दूसरी यूरेशियन प्लेट थी जिसे एशियन प्लेट भी कहा जाता है। बोलते हैं ये दो प्लेट्स आपस में टकराई, कोलिजन हुआ इनका, और उससे क्या हुआ, हिमालय माउंटेन्स की फॉर्मेशन हुई। तभी हिमालयन माउंटेन्स को यंग फोल्ड माउंटेन्स बोला जाता है। इसीलिए डायरेक्ट एग्जामिनर पूछता है कि हिमालयन माउंटेन्स जो होते हैं वो फॉल्ट माउंटेन्स होते हैं, फोल्ड माउंटेन्स होते हैं, यंग हैं या ओल्ड हैं। तो ये चीज़ याद रखना कि Himalayan mountains are young fold mountains, क्योंकि वो दो प्लेट्स के मिलने से बने और यंग हैं, तो इसीलिए याद रखना यंग फोल्ड माउंटेन्स जो हैं हिमालयाज को कहा जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये पॉइंट याद रखना।
अब इस हिमालय के अंदर हिमालयन माउंटेन्स को डिफरेंट रेंज में बांटा गया है, डिफरेंट रेंज में डिवाइड किया गया है, जिसमें सारे रेंज आपको पढ़ने हैं। वहाँ पे पीक्स कौन कौन सी हैं जहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है। ये है मेरे पास इंडिया का मैप। एक तो आपको ट्रांस हिमालय के बारे में पढ़ना है, दूसरे आपको ग्रेटर हिमालय के बारे में पढ़ना है, तीसरा आपको लेसर हिमालय एंड चौथा आपको शिवालिक्स। ये चार रेंज में हिमालय को डिवाइड किया गया है, trans Himalayas, greater Himalayas, lesser Himalayas and Shivaliks. Four range में हिमालय को डिवाइड किया गया है। अब ट्रांस के अंदर आपको तीन चीज़ें पढ़नी है। ट्रांस हिमालय के अंदर आपको काराकोरम रेंज आ जाता है, लद्दाख रेंज आपकी लद्दाख यूटी के रेंज आ जाते हैं जो, और ज़नस्कार रेंज, ये तीनों रेंज जो होते हैं ये ट्रांस हिमालय के अंदर आते हैं। उसके बाद आपको ग्रेटर हिमालय पढ़ना है, उसके बाद लेसर, उसके बाद शिवालिक्स। तो इस तरह से हमारे हिमालयन माउंटेन टॉपिक कवर हो जाएगा। इनको आप वन बाय वन करके आप नीचे डिस्कस करते हैं और थोड़ा सा आपको एक ब्रीफली बता देता हूँ। देखो जो काराकोरम रेंज होता है सबसे ऊपर ये मैंने जो ब्लैक लाइन से डिनोट किया गया है, ये आपके पास ये काराकोरम रेंज है। इसी तरह से आपके पास यहाँ पे ब्लू लाइन से है, इसे बोलते हैं लद्दाख रेंज। उसके बाद आपको फिर से ब्लैक लाइन से डिनोट किया गया है, ये ज़नस्कार रेंज है। दैट मीन्स ये तीनों मिलके बनाते हैं ट्रांस हिमालयाज। नीचे आप डिस्कस करेंगे, थोड़ा सा आपको ये डायग्राम जो होगी मैप को देख के समझ आ जाएगी माइंड के अंदर ये है कहाँ पे। उसके बाद आते हैं ग्रेटर हिमालयाज जो ट्रांस हिमालय के नीचे पड़ती है, यानी वो नॉर्थ यहाँ से शुरू होती है, नॉर्थ वेस्ट से, और ये ये यहाँ पे ईस्टर्न, साउथ ईस्टर्न तक फर्स्ट लाइन जो आ रही है आपके पास, ये ब्लू कलर की यहाँ से यहाँ तक, ये होगी ग्रेटर हिमालयाज। उसके बाद हमारे पास है लेसर हिमालयाज। ग्रेटर के नीचे आपको ब्लैक लाइन यहाँ से दिख रही है, ये होगी लेसर हिमालयाज। और सबसे लास्ट पे आपको मिलती है शिवालिक्स। तो शिवालिक्स जो होती है हिमालय की सबसे लास्ट वाली रेंज ये, जिसको मैंने <coughs> यहाँ पे डिनोट किया गया है ब्लू लाइन से last one, this is Shivalik. इन चीज़ों को हमें पढ़ना है। अब थोड़ा आपके दिमाग में चीज़ें जा रही होंगी कि ये कहाँ कहाँ पे लोकेटेड है, फिर इनसे हम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखेंगे तो हमारा ये <coughs> कवर हो जाएगा रेंज। अब हम करते हैं शुरू ट्रांस हिमालय, जिसके बारे में मैंने आपको बोला सबसे ऊपर आते हैं ट्रांस हिमालय, जिसमें तीन चीज़ें आ जाएंगी, काराकोरम, ज़नस्कार और आपके पास आएगा इसमें लद्दाख, ठीक है ना। देखो ट्रांस हिमालय की अगर बात करें तो ये नॉर्दर्न ग्रेट हिमालयन रेंज सबसे ऊपर, मतलब north of the great Himalaya. मैंने बोला ना आपको ग्रेट हिमालय के ऊपर पड़ता है ट्रांस हिमालय। अभी ऊपर डायग्राम में आप देख सकते हो, जब आपके पास सामने नोट्स होंगे इसकी पीडीएफ आप समझोगे, वो रख के आगे आपने या मैप देखोगे कि नॉर्दर्न हिमालयाज जो होते हैं वे वो ट्रांस हिमालयाज जो होते हैं वो ग्रेटर हिमालय के ऊपर पड़ते हैं। ये आपके पास ग्रेटर हिमालय है, ये आपके पास ट्रांस हिमालयाज है, तो इसके ऊपर पड़ते हैं, ठीक है ना, समझ आ गई। उसके बाद दूसरी बात, इनको हम तिब्बतियन हिमालयाज भी बोलते हैं। किनको? नहीं नहीं, trans Himalayas are also known as Tibetan, क्योंकि ज़्यादातर पोर्शन इनका तिब्बत रीजन में है, इस वजह से इनको तिब्बतियन हिमालयाज भी बोलते हैं।
उसके बाद इनको तिब्बत हिमालयाज के नाम से भी जाना जाता है ट्रांस को। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, ये चीज़ें आपको याद रखनी है। उसके बाद <laughs> बात करें, इसी ट्रांस हिमालय की बात करें तो <coughs> पमीर का नाम सुना होगा, इसे रूफ ऑफ द वर्ल्ड बोलते हैं। ये भी आपको किस रेंज में मिलता है? ये आपको ट्रांस, ट्रांस हिमालय रेंज में मिलता है। कभी पूछ सकते हैं पमीर जिसके, जिसको रूफ ऑफ द वर्ल्ड बोलते हैं, ये किस रेंज में लाई करता है? ये ट्रांस हिमालय रेंज में लाई करता है। तो ये भी इंपॉर्टेंट है। अब इसके अंदर कौन-कौन से रेंज आते हैं ट्रांस हिमालय में, जो अभी मैंने ऊपर डायग्राम में भी आपको बोला, ज़नस्कार आपको मिलता है इसमें, लद्दाख मिलता है और काराकोरम जो होता है और कैलाश भी इसमें आ जाता है। ये तीनों रेंज कहाँ पे मिलते हैं? ये ट्रांस हिमालय में पड़ते हैं। इस तरह से क्वेश्चन बना सकता है एग्जामिनर, लद्दाख जो होता है ये हमारे पास किस हिमालय रेंज में पड़ता है, तो ये आपको मिलता है ट्रांस हिमालय में। इसी तरह से काराकोरम भी और ज़नस्कार भी। तो उसके बाद हमारे पास एक, अ, हाईएस्ट पीक है नागा पर्वत, वो भी आपको कहाँ पे मिलेगी? ट्रांस हिमालय के अंदर मिलेगी, जिसकी हाइट 8126 मीटर है। बहुत इंपॉर्टेंट है, ये चीज़ भी याद रखना। इसी ट्रांस हिमालय में आपको दुनिया का सबसे बड़ा ग्लेशियर जो है आपके पास, एक battle field of the world भी बोला जाता है, जो कि लद्दाख के अंदर है, वो है सियाचिन। और ये सियाचिन भी आपको ट्रांस हिमालय रेंज में मिलता है और बाल्त्रो, ये दोनों ग्लेशियर्स आपको इसी रेंज में। ये भी पूछ सकता है एग्जामिनर कि सियाचिन जो है वो किस रेंज में ऑफ द हिमालय में फॉल करता है, वो है ट्रांस हिमालय में। और हमारे पास जो फॉर्मेशन होती है जो ट्रांस हिमालय की, वो सेडिमेंट्री रॉक से बने होते हैं। ये चीज़ भी बहुत इंपॉर्टेंट है, मैंने वही पॉइंट्स रखे हैं जहाँ से एग्जामिनर डायरेक्ट पूछता है। अब मैंने आपको पहले ही एक चीज़ बोली कि ये वाला होता है ट्रांस हिमालय ऊपर वाली लाइन, उसके नीचे आते हैं ग्रेटर हिमालय। अब इस ट्रांस हिमालय और ग्रेटर के बीच में एक जोन होता है जिसे बोलते हैं हम शटर जोन। शटर जोन, ये, ये ऊपर से ट्रांस हिमालय है, ये नीचे ग्रेटर हिमालय है, ठीक है ना। उसके बाद लेसर है, उसके बाद शिवालिक्स हैं। तो इन दो के बीच में, ट्रांस में और हमारे पास ग्रेटर हिमालय, इन दो के बीच में एक जोन होता है जिसे हम शटर जोन बोलते हैं। वो चीज़ याद रखना। एक्ट एज ए सेपरेशन, मतलब शटर जोन क्या होता है, ये सेपरेशन का काम करता है। किसके बीच में ये करता है सेपरेशन का काम? ट्रांस हिमालय के बीच में और ग्रेटर हिमालय में। ये चीज़ याद रखना, इनके बीच में जोन को बोलते हैं shutter zone. And next one is हमारे पास के टू का नाम सुना होगा, जिसे गॉडविन ऑस्टिन बोला जाता है। 8611 मीटर जिसकी हाइट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। सेकंड नेम भी इसका याद रखना, ये भी आपको किस रेंज में मिलता है? काराकोरम रेंज में। और काराकोरम रेंज कहाँ पे पड़ता है? ये आपके ट्रांस हिमालय में पड़ता है। तो डायरेक्ट भी पूछ सकता है ट्रांस हिमालय रेंज और या फिर काराकोरम रेंज में के टू गॉडविन ऑस्टिन जो आपकी हाईएस्ट पीक है वो पड़ती है। तो ये highest peak of trans Himalaya की सबसे हाईएस्ट पीक कौन सी है? वो गॉडविन ऑस्टिन के टू है। तो this was all about trans Himalaya. उसके नीचे जो दूसरा आता है हमारे पास, अ, <clears throat> हिमालयाज, वो है ग्रेटर हिमालयाज। ये हो गया ट्रांस हिमालयाज। अब नीचे सेकंड पढ़ेंगे हम ग्रेटर हिमालय जो उसके नीचे है, सीक्वेंस वाइज जाएंगे। अब ग्रेटर हिमालयाज, ग्रेटर हिमालयाज कौन से हिमालयाज है? इन्हें बोलते हैं इनर हिमालयाज, इन्हें बोलते हैं सेंट्रल हिमालयाज, इन्हें बोलते हैं हिमादरीज। तीनों नाम इसके हैं ग्रेटर हिमालयाज के, बहुत इंपॉर्टेंट है। कभी डायरेक्ट एग्जामिनर पूछता है greater Himalayas are known as inner Himalayas, Himadri, both of these are, uh, इसी तरह से पूछ सकता है वो। तो वो आपको इनर हिमालय भी याद रखना, उन्हीं को बोलते हैं, ग्रेटर हिमालय, अ, अ, ग्रेटर हिमालय भी उसी को बोलते हैं, सेंट्रल हिमालय भी, और हिमादरीज निक नेम बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, ये चीज़ याद रखना। उसके बाद ग्रेटर हिमालय में क्या चीज़ आती है? दुनिया की सबसे हाईएस्ट पीक जो है जिसे माउंट एवरेस्ट बोलते हैं, वो highest peak of the world है, जिसकी हाइट भी बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना, eight eight four eight point eight six metres exact इसकी हाइट याद रखना, इतने मीटर्स है। ये दुनिया की सबसे हाईएस्ट माउंटेन, अ, पीक है जो कि आपको इसी रेंज में, ग्रेटर हिमालय रेंज में पड़ती है। और ये एग्जैक्ट लोकेशन इसकी नेपाल है, नेपाल कंट्री में ये। और इसको नेपाल के लोग एक नाम से बोलते हैं, इस माउंट एवरेस्ट को एक नाम से जानी जाती है, उसे बोलते हैं वो सागर माथा। याद रखना, सागर माथा इसको नेपाल के लोग बोलते हैं, निकनेम है इसका। और तिब्बत वाले लोग जो होते हैं वो इस माउंट एवरेस्ट को चैमलुंग, चैमलुंगमा के नाम से जानते हैं। ये कभी एग्जामिनर पूछ सकता है कि नेपाल में से किस नाम से जानते हैं, तिब्बत में से किस नाम से जा-, जानते हैं, इसकी एग्जैक्ट हाइट कितनी है और सबसे हाईएस्ट पीक कौन सी है, ये किस कंट्री में फॉल करती है, ये चीज़ें पूछी जाती हैं। और किस माउंटेन रेंज में पड़ती है, ये आपको ग्रेटर हिमालय में पड़ती है। यही चीज़ें होती है जो एग्जामिनर आपको पूछता है। उसके बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट यहां से भी क्वेश्चन बनता है, कंचनजंगा जो कि इंडिया की सबसे हाईएस्ट पीक है और इसकी हाइट 8598 मीटर हाइट याद रखना, क्योंकि इंडिया की सबसे हाईएस्ट माउंटेन पीक है और वर्ल्ड की सेकंड हाईएस्ट पीक है आफ्टर द माउंट एवरेस्ट के बाद। ये आपको सिक्किम स्टेट जो इंडिया की है वहां पे मिलती है, हाईएस्ट पीक ऑफ इंडिया है। और ये भी आपको किस रेंज में मिलेगी? Greater Himalayas, known as Himadris, inner Himalayas, तो ये सेंट्रल हिमालयाज भी बोलते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना ये भी। उसके बाद अब मुझे बोलो, जैसे वहां शटर जोन था इसी तरह से पहले होते हैं ट्रांस हिमालयाज, उनके नीचे होते हैं ग्रेटर हिमालयाज, उनके नीचे होते हैं इनर हिमालयाज। अब ग्रेटर और इनर के बीच में एक जोन होता है जिसे हम मेन सेंट्रल ट्रस्ट बोलते हैं। Separates the greater Himalayas from the middle Himalayas. ये हैं ग्रेटर हिमालयाज, और ये है मिडल हिमालयाज, ऊपर हो गया ट्रांस हिमालयाज। तो ग्रेटर और मिडल के बीच में एक जोन होता है जिसे हम बोलते हैं अब मेन सेंट्रल ट्रस्ट। इसी तरह से ग्रेटर और ऊपर वाला ट्रांस हिमालय, उनमें जो जोन था उसे शटर जोन बोलते थे। ये जोन्स याद रखना। उसके बाद अब आता है मिडल हिमालयाज। इसी तरह से मिडल हिमालयाज के भी निकनेम होते हैं, याद रखना। सबसे पहले आता है लेसर हिमालय। मिडल हिमालय का दूसरा नाम है लेसर हिमालय, या इन्हें हिमाचल भी बोलते हैं। ये एग्जामिनर इसी तरह से पूछता है वहाँ पे क्वेश्चंस। अब जो हमारे पास मिडल हिमालयाज हैं ये south of the greater Himalayas, obviously बात है, ये तो ऊपर हो गए ट्रांस, फिर आगे ग्रेटर हिमालयाज, ऊपर आगे ट्रांस, फिर आगे ग्रेटर हिमालयाज, उसके नीचे आगे इनर हिमालयाज, ठीक है ना, ठीक है ना, यही है ना हमारे पास। तो ये तो उसके ग्रेटर हिमालय के नीचे ही आपको मिलेंगे कौन से हिमालयाज, मिडल हिमालय, सॉरी ये मिडल हिमालयाज हैं, वो आपको ग्रेटर हिमालय के नीचे मिलेंगे। सीक्वेंस वाइज हम चल रहे हैं। So Shivaliks lies to their south, यानी इसके नीचे आपको शिवालिक्स मिल जाएंगी। स्टार्ट में ट्रांस हिमालयाज, फिर आगे ग्रेटर हिमालयाज, फिर आगे ये वाले मिडल हिमालयाज और उसके नीचे शिवालिक्स, ठीक है ना। Important points, important hill stations बहुत इंपॉर्टेंट है कि इस मिडल हिमालय में इंपॉर्टेंट हिल स्टेशंस हैं, उनके नाम याद रखना। कभी पूछ सकते हैं ये हिल स्टेशन किस में, अ, हिमालय में पड़ते हैं, तो ये मिडल वाले में पड़ते हैं, वो आपके पास हैं धर्मशाला जो आपको मिलेगा हिमाचल के अंदर, डलहौजी, शिमला एंड दार्जिलिंग, ये इनके नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रख लेना किस रेंज में पड़ते हैं। और उसके बाद लास्ट वन जो हिमालय का जो सबसे लोवेस्ट रेंज आता है वो है शिवालिक्स। शिवालिक्स छोटी छोटी पहाड़ियाँ होती हैं, नोन एज आउटर हिमालयाज के नाम से भी जानते हैं इन्हें, सब हिमालयाज भी बोलते हैं। ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। Shivaliks are known as outer Himalayas और सब हिमालयाज, ये बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना। अब शिवालिक्स किन के बीच में होंगी? ये मिडिल हिमालय और ग्रेटर प्लेन्स के बीच में होंगी। ग्रेटर प्लेन्स, अब शिवालिक्स के नीचे प्लेन्स शुरू हो जाएंगे। इंडिया के जो बड़े बड़े प्लेन्स हैं वो शिवालिक के बाद शुरू होंगे। तो प्लेन्स और मिडल हिमालय के बीच में आपको शिवालिक्स मिल जाएंगे, क्योंकि मिडल हिमालय के नीचे आते हैं शिवालिक्स, उसके नीचे आएंगे प्लेन्स। That means ये किसके बीच में? मिडल हिमालय एंड प्लेन्स के बीच में। सबसे लोवेस्ट रेंज माना जाता है ये हिमालय का। लॉन्गिट्यूडनल वैली, मैंने एक पीछे, अ, आपको एक एमसीक्यू करवाया था कि वो लोवेस्ट रेंज जो हिमालय का वो शिवालिक्स है। लॉन्गिट्यूडनल वैलीज बिटवीन, अब शिवालिक्स और लेसर हिमालय के बीच में कुछ वैलीज होती हैं जिन्हें दुन्स के नाम से जाना जाता है। छोटी छोटी वैलीज होती हैं शिवालिक्स के बीच में और लेसर हिमालय के बीच में, जिन्हें हम दुन के नाम से जानते हैं। जैसे देहरादून आता है, वैसे ही याद रखना।
ये था हमारा हिमालय का जो सारा सिस्टम था जो हमने कवर किया। अब हम पढ़ेंगे प्लेन्स के बारे में, इंडिया के अंदर डिफरेंट प्लेन्स हैं। सबसे पहले आता है हमारे पास नॉर्दर्न प्लेन्स, इसी तरह से हम देखेंगे ईस्टर्न मिडल प्लेन्स एंड उसके बाद देखेंगे ईस्टर्न प्लेन्स। तो सबसे पहले हम नॉर्दर्न प्लेन्स की बात करेंगे। नॉर्दर्न प्लेन्स जो हैं शिवालिक्स के नीचे शुरू हो जाएंगे। नॉर्दर्न प्लेन्स सबसे फर्टाइल माने जाते हैं। क्यों फर्टाइल होते हैं? क्योंकि जो भी रिवर्स आते हैं ना, हिमालयन रिवर्स, वो अपने साथ छोटे-छोटे सेडिमेंट्स लाते हैं, जिस वजह से उस लैंड की फर्टिलिटी काफ़ी इंक्रीज हो जाती है। तो हिमालयन रिवर्स ही एक फर्टिलिटी का काज होते हैं कि जिस वजह से इंडियन प्लेन्स की जो नॉर्दर्न प्लेन्स है उनकी फर्टिलिटी काफ़ी अच्छी मानी जाती है। वहाँ पे प्रोडक्टिविटी, एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी काफ़ी ज़्यादा आपको मिलेगी। इनका एक्सटेंड कहाँ से होता है? राजस्थान से लेकर आसाम तक। अब थोड़ा सा मैप पे आपको बत-, बता देते हैं, समझना कहाँ पे है। ये हमारे पास jammu एंड kashmir, यहाँ से यहाँ से ये, ये और नीचे थोड़ा सा ये पेनिनसुलर इंडिया, यहाँ पे आपका राजस्थान है, वहाँ से लेकर आसाम यहाँ तक, ये पूरे जो एरिया बेल्ट है ये हमारे पास नॉर्दर्न प्लेन का बेल्ट माना जाता है। उसके बाद लाइज <coughs> नॉर्थ ऑफ पेनिनसुलर, यानी पेनिनसुलर रीजन्स के ऊपर आपको मिलेंगे, और हिमालय के नीचे का जोन जो होता है और पेनिनसुलर रीजन के ऊपर का जोन जो होता है, ये पेनिनसुलर है, इसके ऊपर का जोन और हिमालय के नीचे का ये मिडल वाला जोन जो होता है, ये सारा प्लेन्स का जोन माना जाता है। उसके बाद कुछ टर्म्स है जहाँ से डायरेक्ट एग्जामिनर क्वेश्चन पूछता है। बांगर का नाम आपने सुना होगा, डायरेक्ट मैं समझाऊंगा बांगर होता क्या है। Uplands formed by the deposition of older alluvium, यानी एल्यूम क्या होती है? फर्टाइल सॉइल। जो पुरानी वाली एल्यूम होती है उससे जो सॉइल बनती है उसे बांगर बोलते हैं, पुरानी वाली से, ठीक है ना। पहले आके डिपॉजिट हुई है तो उससे बनेगी वो बांगर होती है। और खादर जो होती है ये कंपोजिशन ऑफ न्यू एल्यूम, यानी नई एल्यूम सॉइल जो आती है उससे जो होती है खादर बनती है, यानी ये न्यू एंड यंग होती है, इसमें यंग डिपॉजिट्स होते हैं। जिसमें ओल्डर डिपॉजिट्स होते हैं वो बांगर होती है। क्वेश्चन ऐसे पूछा जाता है कि ओल्डर एल्यूम जो होती है नोन एज बांगर और न्यू एल्यूम जो होती है उसे खादर के नाम से बोलते हैं। जो नई मिट्टी आती है, जो नए एल्यूम्स डिपॉजिट्स होते हैं उनको खादर बोलते हैं। ये इंपॉर्टेंट था, ये चीज़ याद रखना, नोट मैंने करके रखा है ये। अब जो हमारे नॉर्दर्न प्लेन्स हैं इनको हमने डिवाइड किया हुआ है इनटू डिफरेंट पार्ट्स में। इसमें हमें वेस्टर्न प्लेन्स पढ़ने, सेंट्रल और ईस्टर्न, तीन प्लेन्स पढ़ के ये हमारा टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। सो, सबसे पहले हम पढ़ेंगे वेस्ट, वेस्टर्न प्लेन्स क्या हुआ। वेस्टर्न प्लेन्स, प्लेन्स आपको पंजाब और हरियाणा, ये वाले जो, जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं ये हमारे वेस्टर्न प्लेन्स को कवर करते हैं। अब ये आपको मैप को, मैप में पता होनी चाहिए, ये आपका मैप है।
ये तो यहाँ पे आपके कौन से होते हैं? पंजाब और हरियाणा। तो ये एरिया जो होता है ये हमारा वेस्टर्न प्लेन्स का एरिया माना जाता है। तो क्या होता है, ये कैसे बनते हैं? ये होते, ये भी फॉर्म्ड होते हैं by the sediments brought by the different tributaries of Indus. Indus की ट्रिब्यूटरीज आपको पता है कौन सी हैं? झेलम, चनाब, बीस, रवि, सतलुज। ये अपने साथ सेडिमेंट्स लाती हैं, ये वेस्टर्न प्लेन्स के अंदर वो अपने सेडिमेंट्स डिपॉजिट करती हैं और इससे जो प्लेन्स बनते हैं वो हमारे पास वेस्टर्न प्लेन्स होते हैं, जिसमें दो स्टेट्स कवर होती हैं, पंजाब एंड हरियाणा। ये चीज़ याद रख लेना। मालवा प्लेन्स कहाँ पे हैं, इसका नाम याद रख लेना, ये आपको पंजाब के अंदर मिलते हैं, दैट मीन्स वेस्टर्न प्लेन में आता है ये। उसके बाद हम सेंट्रल प्लेन्स की बात करेंगे। अब पंजाब और हरियाणा को छोड़ के आगे बढ़ते हैं। तो सेंट्रल प्लेन्स में आपके पास सबसे बड़ा यूनिट जो होता है ग्रेटर प्लेन्स का, जो इंडिया के उसमें सेंट्रल प्लेन्स आ जाते हैं, जो दिल्ली से एक्सटेंड होते हैं कोलकाता तक फैले होते हैं। तो ये सबसे बड़ा पोर्शन है किसका, ग्रेटर प्लेन ऑफ इंडिया का। ये कैसे डिपोजिशन होती है? ये सेडिमेंट्स जो होते हैं हिमालयन रिवर से भी आते हैं और पेनिसुलर रिवर्स जो इंडिया के नॉर्थ साउदर्न रिवर्स हैं कुछ वहाँ से भी मिलते हैं और कुछ आपके पास हिमालयन रिवर से सेडिमेंट्स आते हैं, तो उससे आपके सेंट्रल प्लेन्स बनते हैं। तो इनका एक्सटेंड कहाँ से होता है? ईस्ट से साउथ ईस्ट की तरफ, यानी ईस्ट से हमारे पास साउथ ईस्ट की तरफ इनका एक्सटेंट है, ये चीज़ याद रख लेना। उसके बाद हमारे पास आते हैं ईस्टर्न प्लेन्स। ईस्टर्न प्लेन्स आपको मिलेंगे ब्रह्मपुत्रा प्लेन्स जिन्हें बोलते हैं या असम प्लेन्स बोलते हैं, इंडिया की ईस्टर्न साइड में। ये इंडिया का सपोज हमारे पास ये थोड़ा सा यहाँ पे मैप दिखा देता हूँ, ये जम्मू एंड कश्मीर, यहाँ से यहाँ से यहाँ से यहाँ, ये जो ईस्टर्न साइड्स की ये वाला पोर्शन होता है ये सारा ईस्टर्न साइड में आता है, ठीक है ना। यहाँ से आसाम मिलेगी, अरुणाचल प्रदेश मिलेगा, ये जो वेस्ट बंगाल का कुछ हिस्सा, ये जो पोर्शन है यहाँ पे आपको ईस्टर्न प्लेन्स मिलेंगे। ब्रह्मपुत्रा रिवर यहाँ से आता है, ठीक है ना, अरुणाचल प्रदेश से एंटर होता है, तो यहाँ से सेडिमेंट्स काफ़ी ज़्यादा मिल जाते हैं, उसकी ट्रिब्यूटरीज कंट्रीब्यूट करती हैं इसमें, तो ये प्लेन्स वहाँ पे ईस्टर्न प्लेन्स बनते हैं। तो ये थे ईस्टर्न प्लेन्स। और उसके बाद इंपॉर्टेंट डॉब्स वहाँ पे पूछे जाते हैं कि ये कौन कौन से रिवर्स मिलके बनाते हैं। अब डॉब क्या हुआ, D O A B S, doabs किसको बोलते हैं? डॉब कुछ नहीं होता है, एक रिवर ये आ रहा है, दूसरा रिवर ये आ रहा है, इनके बीच में जो लैंड होती है उसे हम डॉब बोलते हैं। It's a land between the two streams, एक रिवर ये दूसरा रिवर ये, इनके बीच में जो जगह होती है जो इनको सेपरेट करती है इनको, दैट्स वी कॉल एट डॉब। अब दो रिवर्स कौन कौन से मिलके डॉब्स बनाते हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है यहाँ से। जैसे बरी डॉब कौन बनाता है, इसके नाम से ही आपको पता चल जाएगा इसमें कौन से दो रिवर्स इन्वॉल्व हैं। बरी, बी ए से आपको बीज याद रहेगा, आर आई से आपको रवि याद रहेगा। दैट मीन्स रवि एंड बीज मिलके बरी बनाते हैं, आर आई से रवि एंड बी ए से बीज। इसी तरह से रचना डॉब कौन बनाता है, ये दो रिवर्स के बीच में रचना, चना, चना से आपको चनाब याद रह जाएगा, आर ई से रवि, यानी रवि और चनाब मिलके रचना बनाते हैं। छाज, ये डायरेक्ट पूछा गया था एग्जाम में, JKSSB, Chaj Doab is formed by two rivers, वो कौन कौन से हैं, इसका नाम भी इसी में छुपा हुआ है, दोनों रिवर्स का नाम। छा छाज मतलब सी एच ए हो गया चनाब, और जे से आपको जहलम, चनाब और जहलम मिल के बना देते हैं छाज। तो ये आपको उसी वक्त याद हो जाएंगे रिवर्स, इनके नाम ही में उनके नाम छुपे हुए हैं। सिंध सागर, ये तीन रिवर्स हैं, जहलम, इंदस एंड चनाब, इसको याद रखना है आपको। बिस्ट, यहाँ पे भी दो रिवर्स छुपे हुए हैं, बिस्ट, बी आई से बीस, एस टी से आपको सतलुज, mean Bist is formed between two rivers, Beas and Sutlej. तो this was all about Himalayan mountains, greater plains of India cover कर दिया। उसके बाद हमें प्लेट्यूज, कोस्टल प्लेन्स, ये चीज़ें कवर करेंगे तो टॉपिक हमारा PHYSICAL DIVISIONS OF INDIA cover हो जाएगा सारा। उसके बाद हम PHYSICAL DIVISIONS OF THE WORLD cover करेंगे तो हमारे ये दोनों टॉपिक्स कवर हो जाएंगे। तो यहाँ से आपको डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। उसके बाद इसकी आपको पीडीएफ मिल जाएगी, लेकिन पहले इसको समझना अच्छे से, फिर आपको चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। और जो भी इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहा है वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर ले, ताकि कोई भी नया वीडियो अपलोड होता है उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। और टेलीग्राम को ज्वाइन करने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हो। सो मिलते हैं कल। ओके, अल्लाह हाफिज़, थैंक यू।